निव्ज जुबएग जानकारी के लिए देखते रहिए निव्ज डिवाइब नया नया ये साल है आया मिलवर्तन का पैगाम है लाया अरदास यही है निराकार से हरसु हो खुशियों का साया अपने सभी दर्शुकों को वर्ष 2016 की शुब कामनाएं देते हुए निव्ज डिवाइब की समस्त टीम की और से हार देख स्वागत करते हैं हम कुछ जीता कुछ हारा मिलाजुला संसार हमारा और यही खुबसूरती है इस धरा की इस मानव परिवार की जी हाँ अनेक धर्म है अनेक भाशाएं है अनेक संस्कृतियां है अनेक मौसम भी है लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हम सब की मूल पहचान एक ही है जी हाँ और इसी मूल पहचान के साथ जोड़कर सद्गुरू ने हमें सभी बंदनों से निजाद दी है तो आएए नए साल की शुरुवात करें सबसे पहले अपने सद्गुरू से अपने भूलों की शमा याचना करते हुए सभी पिछले गिलेशिक में मिटा कर और सद्गुरू निराकार का शुकराना करते हुए आने वाले दिनों में सुमती, समृध्धी और भक्ती का दान मांग कर तो आएए अब नियूस डिवाइन के इसंक की शुरुवात करते हैं राकेश जी नया साल है क्या खास है इस बार मुक्ता जी, 2016 का ये पहला एपिसोड है और दोस्तो हर साल की तरह इस बार भी हम निरंकारी जगत की वर्ष 2015 की सारी मुख्य खबरों का गुलदस्ता आपके लिए पेश करने जा रहे लेकिन इस गुलदस्ते में एक बहुत खास फूल भी रहेगा हम कैसे भूल सकते हैं दिसंबर 2015 की खबरों को जी हाँ और उन खबरों को भी हम साथ साथ सम्मिलत करते रहेंगे तो आएए शुरुवात करते हैं न्यूस रिवाइन के इस सफर की प्रमुक समाचारों के साथ Headlines of the month एक खास मुलाकात Salvation Tours समागब Mission Overseas SNCF Diary and Other News मुकता जी Headlines में सबसे पहले एक खास मुलाकात जी हाँ ये मुलाकात हर बार खास होती है लेकिन इस बार अगर कहें कि खासम खास है तो आप क्या वैस करेंगे मैं शायद आपका संकेत समझ रहा हूँ मुझे लग रहा है कि हम ये खास मुलाकात सद्गरु बावा हर्देव सिंग जी से करने वाले हैं ये खास तौफा नए साल पर हम आपके लिए लेकर आए हैं तो चलते हैं आज नए साल दोजार सोला में परवेश कर रहे हैं दुनिया भर में हर वरस नए साल का शुवाव कमन किया जाता है प्राथनाओं के साथ गुड विशिस के साथ ये ही खास लिये हुए कि नए वर्ष में सभी प्रेम भाई चारे की भावना को और मजबूती देंगे इनसान इनसान के करीब आएगा और सारा वातवरन सुन्दर सुखत बनेगा तो इसी आस इसी प्राथना के साथ इस नए साल का अग्मन हो रहा है तो यही अरदास यही प्राथना है कि दातार किर्पा करे आप सब भी भी महाँ पुष विश भर में किसी मुलक में रहते हैं ससंग करते हैं, सेवा करते हैं, सुमरन करते हैं समाज की सेवा बढ़ चड़ कर करने के लिए कितने नौजवान भी लगातार वलंटियर्स के रूम में आगे आ रहे हैं और ये भाव हमेशा बने रहें, इसको इस साल भी और मजबूती मिलती चली जाए आपस में मिलवरतन बढ़ता चला जाए, गुर्सी गुर्सी का अदर सदकार करता चला जाए एक दूसरे को सर आँखों पे बिठाया जाए और पूरण गुर्मत के अनुसार, निव के निमर्ता सहत, विशालता और सेंशीलता के प्रमान देते हुए सबी यश के पात्र बनते चले जाएं और ये भी आपको मालूम है कि पहली जैनुवरी को राजमाता जी का जनब दिन भी होता है जो बरसो बरस से हम मनाते भी आ रहे हैं और उनका साया, उनकी आशीशें लगातार तमाम सासेंगत को मिलती आई हैं जिनोंने इसी गुर्मत को मजबूती देने के लिए हर किसी को खुद मिसाल बनकर शिक्षाएं दी तो बाकी अंतमे दास सब के लिए प्राथना करता हुआ इस नए बरस के आगमन पर सब को मबारक बात देता है और शुक कामना करता है कि सबी हर परकार के तनमंधन के सुख भी प्राथन करते चले जाएं दोस्तों सब्गुरू के आशीरवादों के बाद अब समय है अपने अगले सेक्षन की और रुख करने का Salvation to Us जिसमें सब्गुरू बाबा जी और पूजे माता जी के देश और विदेश की कल्याण यात्राओं का संक्षिप्त ब्योरा प्रस्तत किया जा रहा है जी हाँ हम जैसा की जानते हैं पिछले कई सालों से सब्गुरू विश्व भर में प्रेम, करुणा और भाईचारे का संदेश दे रहे हैं और अब हम आपको उन्हीं कल्याण यात्राओं का ब्योरा दिखाने वाले हैं जिसे पेश कर रही हैं कुसुम सद्गुरू बाबा हर्देव सिंग्जी महराज और पूजय माता सविंदर काउर जी की मानव कल्याण हेतु संकल्पिती यात्राओं निरंतर चलती ही रहती हैं वर्ष 2015 में भी दिवी युगल ने देश के विभिन शहरों, गाउं और कस्बों में बसने वाले भक्तों को अपने ब्रह्म ग्यान के प्रकाश की रोशनी से प्रकाशित किया वहीं विदेशों के भी कई शहरों में जाकर वहां बसने वाले भक्तों को अपने प्रेमा अशिर्वास से निहाल किया वर्ष 2015 में संपन्न हुई कल्याण यात्राओं का संग्शित ब्यवरा लेकर हाजिर हुमें कुसुम आए देखते हैं ये रिपोर्ट सद्गुर बाबा हर्देव सिंग्जी महराज अर्व पर्थम 17 जन्वरी को दिल्ली से चले हर्याणा राजस्थान और गुजरात की ओर इस कल्याण यात्रा का पहला पड़ाव बना राजस्थान का पाउटा जहां विशाल सत्संग समारोह आयोजित किया गया था इसी तरह जैपूर अजमेर और उदैपूर में आयोजित सत्संग समारोह में भी भगतों को भरपूर आशिर्वाद प्राप्त हुआ इसके अलावा 21 जन्वरी को गुजरात के एहमदाबाद पहुचकर दिवे युगल ने भगतों को किरतार्थ किया जन्वरी में ही मुंबाई समागम संपन होने की पश्यात दिवे युगल के कदम बढ़ चले विदेशों की धर्ती की ओर 28 जन्वरी से 21 फर्वरी तक चली इस कल्याण यात्रा में आस्टेलिया और नियूजिलेंड में रहने वाले भगतों को 29 जन्वरी को सद्गरू बाबाजी वपूजे माता जी सबसे पहले आस्टेलिया के शहर सिड्डी पहुंचे इसके बाद ये कल्याण यात्रा ब्रिस्बिन और फिर नियूजिलेंड के शहर विलिंग्टन पहुंची जहां सद्गरू बाबाजी वपूजे माता जी का भवे स्वागत किया गया इसके बाद ये कल्याण यात्रा 10 फर्वरी को मेलबन, 14 फर्वरी को एडिलेट और 17 फर्वरी को पर्थ शहर पहुंची At all places, सद्गरू बाबाजी and माता जी were welcomed with enthusiasm and joy. Huge samagams and congregations were held at various places to spread the message of the mission. His Holiness also greeted many local authorities and officers along with being honored by many awards and recognitions. From Australia, before returning to India, the journey reached Singapore on the 20th of February where a huge congregation was also held. कल्यान यात्राओं का ये सिलसिला चलता रहा और मार्च के महीने में भी दिवे युगल ने 31 मार्च से 11 अप्रेल तक उत्तर प्रदेश के भिन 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 शहरों गाउं वा कस्बों में जाकर भक्तों को कृतार्थ किया जिनमें 31 मार्च को वारांची तथा बाबतपूर, 2 अप्रेल को जौनपूर, 3 अप्रेल को सुल्तानपूर, 4 अप्रेल को गोरकपूर, 5 को सिधार्थनगर और बारबंकी, 7 को उन्नाव, 8 को कन्नावज, 9 को शहसहापूर, 10 को चन्दावसी और 11 अप्रेल को अलिगड की धर 11 से 24 माई तक दिव्य युगल की छत्रचाया में मसूरी की वादियों में भरपूर राउनकें लगी रही, और देश के कोने कोने से भारी संख्या में भग्त यहां पहुचकर भरपूर आनंद उठाते रहे, तदपशाद 24 माई को रूड की में आयोजित सर्चंग समारों मे उपस्तित हजारों शर्धालों को अपनी पावन किर्पा से किर्तार्थ करती हुए दिव्य युगल का ये दिव्य काफिला 25 माई को दिल्ली पहुचा, दिल्ली में चंद दिनों तक भग्तों को अपने प्रेमा अशिर्वात से निहाल कर ये रूहानी जोडी विदेश कल्य याद यात्रा पर रवाना हो गई, 28 जून से 10 अगस्त तक यूके युविस्सी वकनेडा के भगतों पर भारपूर किर्पा बरस्ती रही The Salvation Tour began with His Holiness and Pooja Mataji's arrival in London on 28th of June, followed by a transatlantic trip to North America which began from Montreal on 1st of July. This was followed by a memorable visit to Calgary from 2nd July till 6th of July. During the trip to Calgary, His Holiness participated with hundreds of devotees in the annual event of international fame, the Calgary Stampede, where the message of the mission was shared with sounds and echoes of oneness. A youth conference was also held in Calgary, where hundreds of youngsters participated in a novel way to share, discuss and contemplate on the theme of the conference, a world without walls, bridging humanity, piece by piece. Calgary से सद्गुरु बाबाजी के कल्यान यात्रा, USA के शहर ट्रेसी साथ जुलाई को पहुची. इसी प्रकार ये यात्रा 11 जुलाई को लोस एंचुलिस और 14 जुलाई को फीनिक्स शहर पहुची. अनेक स्थानों पर सद्गुरु बाबा हर्देव सिंग जी महराज वा पूजे माता जी की हुजूरी में समागम आयोजित हुए. इन अप्सरों पर सत्य, प्रेम और तया का संदेश साजा किया गया. Representatives of various faiths, government organizations, NGOs, and neighborhood seek the audience and blessings of the divine duo. His willingness Babaji was also honored by various organizations. भवे यात्रा का ये सिलसिला, अमेरिका के शहर Dallas, Atlanta, Cincinnati, Chicago, Milwaukee, और Minneapolis से होता हुआ Cleveland पहुचा. सभी स्थानों पर भक्तों को अपने दर्शनों से निहाल करने के बाद, सद्गुरु बाबाबा जी वपूजे माता जी कैनिड़ा के शहर टोरॉंटो पहुचे. टोरॉंटो में दो दवेशिय संभागम के दारान, नौर्थ अमेरिका के विभिन शहरों से भक्तजन पधारे. From North America, the Salvation Tour reached United Kingdom again, and the city this time was Birmingham. Here, during a massive congregation, His Holiness was honored with the most prestigious Queen's Award, signed personally by the Queen of England. This award was conferred to the Mission for its social contributions in England. After UK, a two-day European Samagam was also held in Amsterdam, Holland, sharing the mission's message of God Realization, Love, Compassion and Tolerance. इसी प्रकार कल्यान यात्रा की अगली कडी की शुरुआत हुए सितंबर के महिने में, जब सत्गुरुबाबाजी और परंपुजे माता जी, हिमाचल प्रदेश, जम्मु कश्मीर, पंजाब और हर्याना की ओर रवाना हुए. 13 सितंबर से 28 सितंबर तक चलने वाली इस यात्रा में, दिव्य युगल सबसे पहले हिमाचल प्रदेश के सोलन पहुचे. यहाँ पर 16 सितंबर को आयोजित सत्संकारिक्रम में भगतों को आशिर्वात प्रदान किया. इसी प्रकार 17 सितंबर को विलासपुर, 18 सितंबर को सुरेंदर नगर, 19 को हमीरपुर, 20 को जोगिंदर नगर, 21 को कांगणा में आशिर्वात प्रदान करते हुए, 22 सितंबर को जम्मो कश्मीर के चंबा पहुचे. यहाँ पर सत्संकारिक्रम में भगतों को दर्शन देकर डलहौजी होते हुए पंजाब की ओर रमाना हो गए. पंजाब में 25 सितंबर को तलवाडा, 26 को नमा शहर, 27 को सुनाम और 28 सितंबर को हर्याना के टोहाना में होते हुए मानवता के मसीहा सत्गुर बाबाजी ने दिल भगतों को आशिरवात प्रदान किया. इसी परकार 8 अक्टूबर को हर्याना के हिसार में सत्संक समारोह में भगतों को किर्तार्थ करते हुए ये कार्मा इसी दिन दिल्ली की ओर रमाना हो गया. दिल्ली के वार्शिक समागम के पश्षाद दिसंबर के महीने में एक बार फ केकडी में सत्संग के उपरांत 13 दिसंबर को बोंदी आगमन हुआ और 14 को सवाई माधोपूर में सत्संग कारिक्रम में भगतों को आशिरवात प्रदान किया. और फिर 15 को टोंक और 16 को दौसा में हुजूर की छत्रचाया में सत्संग समारोह का आयोजन हुआ. इंसान तुझे मालिक ने अमोलक जनम दिया है कुछ हासिल करने के लिए, कुछ प्राप्ती करने के लिए. और वो हासिल करना, वो प्राप्ती करनी कुछ दुनियावी आधार के उपर नहीं है. कुछ दुनियावी प्राप्तियों की बात नहीं हो रही है. सुत्दारा और ल आत्मा का कल्यान हो जाता है जिसके कारण पर लोग सुहला हो जाता है जिसके कारण आवा गवन के बंदन से निजात मिल जाती है जिसके कारण ये जीवन जीने का सलीका मिल जाता है ऐसा वो कदम उठाना हर इंसान के लिए वो लाबदायक है और इसी परकार 18 दिसंबर को उत् वहीं दिल्ली वापसी के बाद दिल्ली वास पास के क्षेत्रों में जाकर भगतों को भरपूर खुशियां प्रदान करते रहे जहां एक और निरंतर देश विदेश के कल्यान यात्राएं कर हुजूर बाबाजी भगतों को कृतार्थ करते रहे वही देश विदेश के भिन भिन स्थानों पर भाव्य समागम का आयोजन कर बड़ी संख्या में मानो समाज को अध्यात्मिक्ता की ओर प्रेरित करते रहे प्रादेशिक समागमों की लड़ी में जन्वरी के महीने में सबसे पहले दिव्य यूगल का आगमन हुआ माया नगरी कही जाने वाली मुंबई में जहां 23, 24 और 25 जन्वरी को ये समागम आयोजित किया गया यहां पर देश विदेश के कोने कोने से विशाल संख्या में श्रधालू भक्तों ने शिर्कत की तीनो दिनों के सत्संग समारोह में जहां भक्तों ने अपने भाव, गीत, व्याख्यान और कविता के रूप में प्रस्तुत किये वही सेवादल रेली वा गुरु वंदना के कारिक्रम में भी विभिन प्रकार की मनमोख प्रस्तुतियों के माध्यम से भक्ती प्रेम का संदेश दिया हुजूर बाबाजीने अपने अमरित वच्टनों में उपस्थित मानो समोह को भरपूर आशिरवात परदान किया प्रादेशिक समागमों के लिहाज से मार्च का महिना बेहद खुशकवार रहा साथ और आठ मार्च को धार्मिक नगरी हरिद्वार में उत्तरा घंका प्रादेशिक समागम आयोजित किया गया जहां आसपास के शहरों से भी भारी संख्या में भक्त जन उपस्तित हुए सत्संग समारों में देर तक गीत, व्याख्यान और कविताओं के रूप में भक्तिधारा प्रवाहित होती रही यहां पर हुजूर बाबा जी ने भक्तों को भरपूर आशिर्वात प्रदान किये इसी प्रकार 21 और 22 मार्च को मध्य प्रदेश का प्रादेशिक समागम जबलपूर की धर्ती पर आयोजित किया गया इसी प्रकार जारखंड की राजधानी राची में 25 और 26 मार्च को जारखंड का प्रादेशिक समागम आयोजित किया गया हजारों की संख्या में उम्डे जन सैलाब को हुजूर बाबा जी ने भरपूर आशिर्वात प्रदान किये और इसी प्रकार प्रादेशिक समागमों की ही लड़ी में 28 और 29 मार्च को पश्यम बंगाल के बर्धमान शहर में भी आयोजित समागम समारोह में हजारों की संख्या में शर्धालूं ने दिवे युगल की छत्रचाया में भरपूर आनंद प्राप्त किया वर्ष 2015 में जहां एक और स्थान स्थान पर वार्षिक और प्रादेशिक समागम आयोजित होते रहे वही इन समागमों के अलावा भी दिल्ली के समागम ग्राउन में हुजूर बाबाजी और परमपुजे माता जी की छत्रचाया में समय समय पर अनेको मुखे समागम आयोजित किये गए 11 जनवरी को भगती पर्व समागम और 23 फरवरी को गुरु पूजा दिवस के रूप में भरपूर खुशियां और रहमते भगतों को प्राप्त होई इसी प्रकार 24 अप्रेल को मानव एकता दिवस समागम 15 अगस्त को मुक्ती पर्व समागम का आयोजन हुआ जिसमें शहनशा बाबा आवतार सिंजी, जगत माता जी, बाबा गुर्बचन सिंजी वर राज माता जी के शिक्षाओं को याद किया गया इस समागम में दिल्ली वा दिल्ली के आसपास के शहरों से भरपूर संख्या में भक्तों ने उपस्तित होकर दिव्य यूगल का आशिरवात प्राप्त किया इन समागमों के अलावा दिल्ली का 68 वाटशिक संसमागम 14, 15 वा 16 नवंबर को दिल्ली में बुराडी रोडिस्थित समागम ग्राउन में सद्गुरुबाबजी और परमपुजे माता जी की छत्रचाया में भक्ती में वातावरण में हट्शोल लास के साथ मनाया गया इस समागम में जहां लाखों की संख्या में रधालु भक्त सम्मिलित हुए वही देश-विदेश के अनेको गणमान्य सजञन भी उपस्थित हुए समागम में तीनों दिनों के सत्संग कारिक्रम में जहां भक्तों ने विभिन भाषाओं का सहारा लेकर गीत, व्याख्यान और कविता के माध्यम से अपने भाव व्यक्त किये महीं सेवादल रेली और गुरू वंधना के कारिक्रम में विभिन प्रकार की मोहक प्रस्तुति दे कर दर्शकों का मन मोह लिया सत्गुरू बाबाजी ने उपस्थित भक्तों को भरपूर आशिर्वात प्रदान किया समागम के पहले दिन के कारिक्रम में दिल्ली के मुख्य मंत्री श्री अर्विंद केजरिवाल और उनके मंत्री मंदल के अनेक मंत्रियों सहित कई गण माने सज्जनों ने उपस्थित होकर सद्गुरु बाबाजी का आशिर्वाद प्राप्त किया पहले दिन की ही तरह दूसरे दिन भी सज्चंकारिक्रम में समाज के अनेक गण माने सज्जन उपस्थित थे जिन में हर्याना के मुख्य मंत्री श्री मनोहर लाल खटर, बीजेपी के डॉक्टर हर्शवर्धन, हर्याना के पूर्व मुख्य मंत्री श्री भूपेंद्र सिंग और दिल्ली की पूर्व मुख्य मंत्री श्रीमती शीला दिक्षित के अलावा, नोबल पुरसकार विजेता कैलाश सत्यार्थी समेत अनेक गण माने सज्जन उपस्थित थे विशाल समागम ग्राउंड का आलाव की गड्रिशित स्वर्गसा नजारा प्रस्तूत कर रहा था दयालू सद्गुरू जहां एक और देश के कोने कोने में समागम का आयोजन कर भगतों को आध्यात्मिक्ता की खुराग बाटते रहे वहीं विदेशों की धर्ती को भी इस पावन महायग्य से महरूम नहीं रखा Along with all the Samagams which are held in India, many Samagams were also held in the presence of His Holiness Babaji overseas which include the 5th July Samagam held in Calgary, Canada, the 12th July Samagam of Los Angeles, USA, the 15th July Samagam of Phoenix, USA, 2nd August, Toronto, Canada, 5th August, London, UK and 9th August, the European Samagam in Amsterdam उनन्चासवा मुंबई समागम जो की 22-23-24 जन्वरी 2016 को मुंबई के खारगर मैदान में होने जा रहा है उसकी सेवा का उद्घाटन 20 दिसंबर को एक्जेकेटिव मेंबर नरेंद्र मामा जी, वबहन सुदिक्षा जी और अवनीजी द्वारा संपन हुआ तक पश्चात विधिवत रूप से मुंबई समागम सेवा की तैयारियां शुरू हो गई और रोजाना हजारों की संख्या में शर्द्धालू भक्तों का सेवा हेतु समागम स्थल पर आगमन शुरू हो गया समस्कार धन्यकार इस वक्त हम आप हुचे है खारकर के उन विशाल मैदानों में जहां पर होने वाला है और पर आगमन शुरू होती है खालत्छों में प्रणी कर्वालेते हैं। फिश्लियता हुच्च में आगार टाग मैं थागरा के बाबब ढ़लेते हैं। घर को आगमन शुरू हो गया और दिए सब्सक्राइब करते हैं कि अपिस्टे काम करते हैं कि अधनावा प्राप्त जाला है सद्बुरुची पुर्पा है अधनी सद्बुरुची चरणावरी जर्दास है कि अमरा शिनिरंतर सेवा इंबड़ता हुआ जी हाँ साल 2015 के समागमों के समाचारों के बाद हम न्यू सिवाइन के सफर को जारी रखेंगे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद सी यू आफ्टर दे ब्रेक मावी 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 जाचर अवतार की जैंका परम्पुच्य माताँ जी की जैंका व्याँ अरे सेक्षन का नाम है Mission Overseas, a report by Samta Hello Friends, this is Samta Various branches of Sandhya Nankari Mission spread across the world are contributing to spread the social and spiritual ideology of the mission Here is a compiled report of all such global efforts of the mission in the year 2015 Besides the activities of Sandhya Nankari Mission in India the year 2015 also saw all the international branches and centres of Sandhya Nankari Mission contributing and spreading the message of the mission through various spiritual and social initiatives Various centres of the Nankari Mission located in Australia, New Zealand, Middle East, UK, USA, Canada and other parts of the world organized congregations and samagams all through the year This included Baal Samagams, Ladies Samagams and General Congregations Bhakti Parv, Guru Puja Divas and Manav Ekta Samagams were also organized emphasizing the related messages Various international days, festivals and fairs were also celebrated as an opportunity to introduce the ethos of the mission and teachings of the Sadhguru This included Diwali celebrations, Mother's Day celebrations, Music for Oneness Eve in Calgary Cricket matches, India Day celebrations at Chicago, International Women's Day celebrations in New York, etc. The mission and its volunteers participated in numerous social events and initiatives throughout the year This included food donation drive in New York and Toronto, a country dinner at West London Various cleanliness and tree plantation drives, blood donation camps and health clinics at various places The mission also received many awards, honours and recognition from various organisations and agencies for its social-spiritual contributions Many motivational runs and walks were also organized from time to time to promote and introduce the core teachings of the mission In a new and novel initiative, His Holiness Baba Ji blessed the devotees of South Africa through a video conference congregation In the month of December 2015, the first UAE Lady Samagam was held on 11th of December in Dubai where devotees shared the teachings and ideology of the mission A tree plantation drive was also organized by the volunteers of the mission on 19th of December 2015 in Breadford, UK So these were the next day New York A tree and Vietnam You can get involved with the prayer umas to each other You can get involved determine what dates दिव्य अंतराश्रिय समागम जी हां बहुत सारे प्रश्ण आपके मन में भी होंगे अगर आप अपने प्रश्णों के उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर फोन कर सकते हैं नंबर है 011-4766-0281 और अगर आप चाहें तो इमील के जरिये भी हमसे कम्यूनिकेट कर सकते हैं तो इमेल आइडी जोट कर लेजिए टिकेट्स की सूचना के लिए इमेल आइडी रहेगा traveldesk at nis2.org और अन्य सूचनाओं के लिए indiahelpdesk at nis2.org राकेश जी अब मन कर रहा है बस चल्दी से flight पकड़ी और पहुँच जाएं टॉरंचो दोस्तो बर्मिंगम में आयुजित हुए एहले nis के अनुभव के बाद सभी भक्तों को बस प्रतीक्षा है कि कब जून का महिना आए और कब हम सब मिल जूल करके सद्गुरु बाबाजी के विश्व बंधुत्व के साक्षात दृष्य को जीवन्त करके प्रेम और भायचारे की एक और मिसाल कायम करें जी हां तो फिर आप भी क्या सोच रहे हैं जल्दी से अपनी टिकेट बुक करवाईए और nis2 की यात्रा के लिए तयार हो जाईए पर मुक्ता जी हमें न्यूस डिवाइन की यात्रा भी तो तैक करनी है अभी जी हां संत निरंकारी चरिटेबल फाउंडेशन की गतिवीदियों पर अब एक नदर डालेंगे रिपोर्ट पेश कर रही है आमरुपाली अध्यात्मी गुथान के साथ साथ निरंकारी मिशन समाजिक योगदान की ओर भी प्रभावशाली रूप से कारे कर रहा है वर्श 2015 में भी SNCF की ओर से तमाम प्रयासों का ब्योरा देखे इस रिपोर्ट में वर्श 2015 में SNCS यानी संत निरंकारी चरिटेवल फाउंडिशन की ओर से हील, एंडरिज, एन एंपार्मेंट पर जोर देते हुए भीन-भीनिक शेत्रों में समाजिक कारे किये गए ब्लड डोनेशन की लड़ी में देश के भिन-भिनिस्थानों पर लगबग 270 ब्लड डोनेशन कैम्प लगाए गए जिसमें निरंकारी मिशन के भगतों, सेवादारों और SNCF के वलेंटियर्स द्वारा 50,605 यूनिट ब्लड डोनेट किया गया डोनेशन के रूप में तिहार जेल में पुझ्यमाता जी द्वारा 500 पुलोवर्स, 5 स्विंग मशीन्स और लगबग 300 चश में बाटे गए इसी प्रकार SNCF के द्वारा लगबग 7 आई चेकप कैम्प तिहार जेल सहित देश के भिन-भिनिक शेरों में लगाए गए वर्ष 2015 में ही 16 जगहों पर फ्री मेडिकल चेकप कैम्प भी लगाए गए जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने इसका लाब उठाया इसके अलाबा समय समय पर योगा कैम्प एक्योप्रेशर वसुजोग कैब के साथ-साथ थली सीनिया अवेरनेस कैम्प भी लगाए गए NIIT, NSDC और WAG के सहयोग से SNCF की ओर से स्थान स्थान पर खोले गए निरंकारी वोकेशनल सेंटर के चात्र चात्राओं को भिन भिन कोर्सेस कराए गए इसके अलाबा ग्राजुएशन सेर्मेनी Youth Environment Course और बच्चों के लिए समर कैम्प भी लगाए गए इसके साथ SNCF की ओर से निरंकारी इंस्टिटूट ओफ म्यूजिक एन आर्ट भी खोला गया वर्ष 2015 में कश्मीर, नैपाल, चिर्नई व अन्य स्थानों पर प्राकर्तिक आपदाओं द्वारा हुए भारी नुकसान से लोगों की सहता हेतू SNCF की ओर से रिलीफ कैम्प लगाए गए जिसमें लोगों को कपड़े, खाना और दवाईयों के साथ-साथ कई जरूरी सामान भी उपलब्द कराया गया SNCF की ओर से मुंबई में 119 BMC स्कूल अभिवासिका के बच्चों को समय समय पर कितावरे, कपड़े, मुहया कराये गए तथा SNCF के वोलेंटियर्स द्वारा निश्यूल के ट्यूशन भी दी गई SNCF वोलेंटियर्स अल्सो पार्टिसिपेड़ इन वर्षा मारिथन और कंवेड दे मैसेज ओफ वननेस इसके अलावा हैदराबाद में भी एक पीस वॉक के द्वारा बाइक रैली निकाल कर मिशिन का संदेश जन जन तक पहुँचाया गया SNCF के वोलेंटियर्स द्वारा कुम्ब के मेले में भी लोगों की सहायता की गई और इसके साथ ही दिल्ली में दिल्ली ओलंपिक एसोसियेशन द्वारा आयोजित ओलंपिक गेम्स में भी SNCF वोलेंटियर्स ने अपनी सेवा प्रदान की जिसे सरकार द्वारा भी सराहा गया मुंबई के एक अनाथाले आनन्द निकेतन में SNCF की ओर से पूझे माताजी द्वारा अनाथ, विकलांग व कैंसर पीडितों को सहायता प्रदान की गई वर्ष 2015 में SNCF द्वारा देश विदेश में ट्री प्लान्टेशन और क्लीनलीनेस अभ्यान चलाए गई इस अभ्यान में मुख्य केंद्र रहे दिल्ली के हिस्टॉरिकल प्लेस और विभिन खाट इसके अलावा स्वच रेल अभ्यान के तहट SNCF की ओर से दिल्ली वर दिल्ली के अलावा लगभग 46 रेलवे स्टेशन पर मिशिन के सेवादारों वर SNCF के वोलेंटियर्स ने रेलवे स्टेशनों की सफाई कर रेल को स्वच रखने का संदेश भी दिया यह सफाई अभ्यान प्रतेएक महिने की 12 तरीक को लगातार चलाए जा रहे हैं जो आज सफाई अभ्यान चल रहे हैं जगए जगए पर जहां पर हजारों की संख्या में वोलेंटियर्स से वदल के और SN जो हमारी फांडेशन है नंकारी फांडेशन चैरिटेवल और अनिकोंने को कारे करता जहां पर देश भर में 41, 42, 45 रेल्वे स्टेशन के उपर आज ही के दिन रेल्वे स्टेशन की सफाई कर रहे हैं जो की ओन गोइंग प्रोसेस हर महिने ऐसे ही स्टेशन जो मार्ग्ड हैं वहां पर अपना योगदान देंगे HNCF के सफल पाच वर्ष पूरे होने पर फाउंडिशन डे भी मनाया गया इसके अलावा HNCF की ओर से समय समय पर मास मैरिजिस करवाई गई और एक्जिबिशन भी लगाई गई वर्ष 2015 में ही संत निरंकारी मिशन वह HNCF की ओर से दिल्ली में एक संत निरंकारी हेल्थ सिटी हॉस्पिटल की नीथ सद्गुरु बाबा हर्देशन जी महाराज के पावन करकमलो द्वारा रखी गई Before we move forward in this journey of News Divine, viewers it is time to take a short break निरंकारी रेडियो Sad Guru Har Deva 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 Break के बाद आप सबका एक बार फिर से स्वागत है News Divine का ये सिलसला अब अपने अंतिम चरण में आप पहुचा है तो चलिए अब समय उन खबरों को पहुचाने का है जो मिली जुली तो है लेकिर इनका उदेशे होता है प्रचार प्रसार और प्यार भरा संसार सेक्शन का नाम है अन्य समाचार और जिसे हमारे साथ साजा कर रही है लेकर के आ रही है सविता हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सविता जहां एक और सद्गुरू बाबा हरदेव सिंग जी महराज देश विदेश के कोने कोने में जाकर अपने भक्तों को रूहानी खुशी और आशिरवात प्रदान करते हैं वहीं दूसरी ओर निरंकारी मिशन के द्वारा बाल समागम, महिला समागम, इंग्लिश मीडियम समागम, यूथ वर्क्शॉप, मीडिया ट्रेनिंग कैंप्स भी आयोजित किये जाते हैं तो आईए 2015 की इन ही कुछ गती विदियों का ब्यवरा देखे इस रिपोर्ट में वर्ष 2015 में भी बच्चों को आध्यात्मिक्ता की ओर प्रुटसाहित करने और उनकी बहुबुखी प्रतिभा का विकास करने ही तू अलग-अलग राजियों में बाल समागम आयोजित किये गए इन बाल समागमों में बच्चों ने गीत, व्याख्यान, कविता और स्किट आधी के माध्यम से जहां अपने भक्ती भाव प्रकट किये वहीं सत्य का संदेश भी दिया बच्चों को मिशन के इतिहास से अवगत कराने के उद्देश्य से निबंध प्रतियोगिताएं भी आयोजित की गई और साथ ही साथ चित्रकला प्रतियोगिताओं का आयोजित भी किया गया वर्ष 2015 में इंग्लिश मीडियम समागमों का आयोजित भी समय समय पर देश के अनेक राजियों में किया जाता रहा वहीं 10 अक्टूबर को दिल्ली में सद्गुरु बाबा हर्देव सिंग जी महराज एवं पुझे माता जी की छत्र चाया में इंग्लिश मीडियम समागम आयोजित किया गया जिसमें दिल्ली वह आसपास के क्षेत्रों से हजारों की संख्या में बच्चे वह युवाभक्त सम्मिलित हुए मिशन की प्रचार प्रसार में महिलाओं का उत्साह बढ़ाने के लिहास से प्रचार विभाग के प्रयासों का सिलसिला वर्ष 2015 में भी जारी रहा इसी कड़ी में गत वर्ष बड़ी संख्या में महिला समागम भी देश विदेश में आयोजित किये गए इन आयोजितनों में महिलाओं ने उत्साह पूर्वक भाग लिया मिशन की मूल विचार धारा को बदलते समय की प्रचार व्यवस्था से जोडते हुए जरूरी दिशा निर्देश सांजा करने के उद्देश्य से वर्ष 2015 में प्रचार विभाग की ओर से अनेक राज्यों में प्रचारक ट्रेनिंग केंप्स लगाई गए इसी प्रकार युवाओं के मार्क दर्शन और मिशन की गती विधियों में योगदान पर चर्चा हितु प्रचार विभाग की ओर से यूथ वर्क्शॉप्स भी लगाई गए समय समय पर वार्शिक वो प्रादेशिक समागमों में लगने वाली प्रदर्शनियों के अलावा हर आमो खास को मिशन के इतिहास दर्शन वो विचार धाराओं से अभगत कराने के लिए वर्ष 2015 में देश के लगवग 18 शहरों में ये प्रदर्शनी लगाई गई जहां पर निरंकारी भक्तों, स्कूल के बच्चों सहित, देश के अनेक गण मानने व्यक्तियों ने पहुँचकर उत्साहपूर्वक निरंकारी प्रदर्शनी का लाव उठाया दिल्ली में बुराडी रोड स्थित, निरंकारी सरोवर परिसर के अंतरगत बने, एकत्व के फवारे, फाउंटेन ओफ वननेस को दिल्ली सरकार की ओर से दिसंबर 2015 में टूरिस्ट प्लेस घोशित किया गया जो की निरंकारी जगत के लिए हर्श वो गौरव का विशे रहा देश भर में प्रतिवर्श लगने वाले विश्व पुस्तक मेले में 2015 में मिशन के प्रकाशन विभाग की ओर से निरंकारी साहित्य के स्टॉल लगाए गए जिसके माध्यम से बड़ी संख्याव में पुस्तक प्रेमी निरंकारी मिशन की विचार धाराओं से रूबरू हुए प्रेस एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट की ओर से मीडिया ट्रेनिंग वर्क्शोप्स का आयोजन भी होता रहा जिसमें मीडिया से संबंधित सेवाओं के बारे में जानकारी दी गई साल 2016 का ये पहला एपिसोड है और देखिए राकेश ची साल 2015 खतम हो गया और 2016 का हमारा पहला एपिसोड भी जी हाँ और अच्छा वक्त शुब वक्त मीठी बातों का वक्त कैसे गुजा जाता है पता ही नहीं चलता जी हाँ ऐसे ही एक साल खत्म हुआ एक महीना खत्म हुआ और आने वाला वक्त भी खतम हो जाएगा लेकिन हमारी कोशिश यही रहेगी कि हर बीता वक्त खुशनुमा हो आनन्द से भरा हुआ हो और अब समय आ गए है अपने दर्शकों से विदा लेने का नव वर्ष की शुब कामनाओं के साथ सद्कुरू निराकार से मंगल की अरदास के साथ आप से सजिशन्स और फीडबैक्स भेजने का निवेदन तो हम जरूर करेंगे तो दीजी अनुमती राकेश को और मुक्ता को नमस्कार भाने राकार आज नव वर्ष 12-16 के आरम में मुझको बहुत खुशी हो रही है कि मैं आपने सारे साथी जो बाबज के सीम कृपा से हमारे सेंटरल एडवाजरी और प्लैनिंग बोर्ड के मेंबर हैं उन सब की और से आपको लाक लाक बढ़ाई देता हूं और ऐसी आशा करता हूं कि आपके लिए नव ये वर्ष जो है वो सुआमना हो सुंदर हो प्रक्तिशीर हो और जहां बहुत रिख वाद में आप उन्ती करें वहाँ जातमबाद में भी आप बढ़ चाशकर भागे लें On behalf of all the members of the Executive Committee of the Sun Gari Mandel I heartly wish you all a happy new year and I expect you will continue viewing the activities of this news divine as usual इस नव वर्ष दोजार सोला के अप्लक्ष में दास सेवदर के समस्त सदस्य और अधिकारियों की और से पूरे नंकारी जगत को और विश को शुब कामने देते हुए अरदास करता है कि आने वाला ये वर्ष हमारे लिए खुश्यूंबरा हो रहमतू से भरपूर हो और बावा जी की तरफ से मिला हुआ नाम का रंग इतना गूरा चले कि संसार के अंदर शामती और अमन एक तकावातावन बने रवेंड सेंस धननकार, on behalf of Shandankari Charitable Foundation, its members and its team of volunteers, I wish all the viewers of News Divine a great and very happy 2016 and we pray at the lotus feet of His Holiness Sadhguru Baba Haradev Singh Ji Maharaj to bless you all as well as everyone who is doing the seva for this News Divine as well as those viewers also we pray that they get the blessings and they have the best of 2016 and in the years to come नरंकारी कॉंपलेक्स के सभी सेवादार महात्मों की ओर से, News Divine के सभी दर्शकों को नव वर्ष की हार दिक्षूप कामना है Happy New Year! California Saas and Yodh Se, Sabhi Kod, Happy New Year! Happy New Year! Dan and Darji, we'll see you at NIS too! Happy New Year! Happy, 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 Happy New Year! Happy, Happy, Happy New Year! Happy New Year to all! Saat Sanat, कि प्यार से कहिए पान्दाभा जी Saat Sanat, कभी कभी हभी हम सभी में सत्कृू बाबाजी से नए साल में Saat Sanat पृपूर शीरवद हमारे को मिले सचे पाच्छा का लाग लाग शुकर है ऐसे सब्रू सासमें सभी को सुख दे रहे हैं, अशीर बादें दे रहे हैं और हमारी सथे पाच्छा के चर्ण में जहेर दासा सथे पाच्छा हमार आप दीजे आरेशन सा बक्ति कर सकें, सथसंग कर सकें और इसे खुशी में नए साल की सभी को मुआ रहे हो ट्रॉन की सासमें कियो से सारी इंकारी जगत को सब्ही कुआ रहे हैं From the entire TV of News Divine, wishing you a Happy New Year कर दो कर दो कर दो